गुड मॉर्निंग आज हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर नंबर ट्वेंटी वन जिसमें मिटिगेशन स्ट्रेटजी हम जो अभी इम्पैक्ट पढ़ रहे थे, अब उससे निवारण कैसे पा सकते हैं, उसके लिए स्ट्रेटजी हमारी क्या होगी, उसके बारे में समझते हैं। सबसे बड़ा जो स्ट्रेटजी हमारा है carbon dioxide. Carbon dioxide को कैसे हम क्या कहें सिक्वेस्ट्रेशन कर सकते हैं, कैसे उसको खींच कर सकते हैं, उसको कैप्चर करके उसको एक जगह स्टोर कर सकते हैं ओशन में या फिर ज़मीन के अंदर, जहाँ जहाँ पे वो बहुत साल तक वो एटमॉस्फेयर में ना आने पाए। तो कार्बन कैप्चर और जो स्टोरेज है उसी जो है उसको C C S carbon carbon capture storage C C S जो है कार्बन कैप्चर स्टोरेज या फिर कार्बन इसी को कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन कहते हैं, जो डिस्क्राइब करेगी ऐसी टेक्नोलॉजी जो डिज़ाइन करी जाए, जो टैकल करे ग्लोबल वार्मिंग, जिसमें कैप्चर किया जाए CO2 को एट पावर स्टेशन पे, इंडस्ट्रियल साइट पे और even directly from the air से भी, और परमानेंटली स्टोर कर दिया जाए इसको अंडरग्राउंड। जो कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन है ये डिस्क्राइब करेगा एक long long term storage of carbon dioxide और उस, उस कार्बन डाइऑक्साइड को उसके उसके अदर फॉर्म्स में कार्बन के आइदर मिटिगेट और डिफर ग्लोबल वार्मिंग। अब जो ये प्रपोज किया गया है कि जो जो ये प्रपोज किया गया है कि जो स्लो एटमॉस्फेरिक और जो मरीन एक्यूमुलेशन है ग्रीन हाउस गैसेस का, जो released by burning fossil fuel, जो फॉसिल फ्यूल की वजह से ग्रीन हाउस गैसेस जो बर्न होती हैं उसकी वजह से आ रहा है, इसलिए अब हम फॉसिल फ्यूल थोड़ा कम यूज़ करने चाहेंगे। और जो सिंक कार्बन का जो कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन है ये carried out by pumping carbon into carbon sink. जब कार्बन सिंक है वहाँ पे पंप करना होगा और ये जो एरिया है एब्जॉर्ब कर ले कार्बन को। पहला जो नेचुरल सिंक है ओशन, फॉरेस्ट और सॉइल। पहला तो नेचुरली जो ओशन है वो कैल्शियम कार्बोनेट के फॉर्म में, और दूसरा जो फॉरेस्ट है कार्बन डाइऑक्साइड को फोटोसिंथेसिस में यूज़ कर रहे हैं, और जो सॉइल है बाद में दूसरा जो आर्टिफिशियल सिंक है वो हम डुप्लीकेट ऑयल रिजर्व, अगर हम डुप्लीकेट कर दें और डुप्लीकेट कर रहे हैं ऑयल रिजर्व को, उसको रोक दें, या अनमिनेबल माइंस हैं उनको, उन पर थोड़ा ध्यान दें। जो कार्बन कैप्चर है वो एक्चुअली यूज़ किया जाए इन यूज़ फॉर ईयर्स, लेकिन जो ऑयल और जो गैस इंडस्ट्रीज़ हैं वो यूज़ करते हैं कार्बन कैप्चर फॉर डिकेड्स, और जो इन्हेंस करता है ऑयल और गैस रिकवरी। ओनली रिसेंटली जो जो स्टार्ट किया गया thinking about capturing carbon for from atmospheric from environmental reasons. अब जो मेन स्टेप लिए जाएँगे कार्बन कैप्चर और स्टोरेज के लिए, उसमें पहला है कि ट्रैप करा जाए, ट्रैप किया जाए और separating the carbon dioxide from other gases. दूसरा ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट किया जाए ये captured CO2 to storage location तक। दूसरा जो स्टोरिंग है CO2 की फार अवे होना चाहिए फ्रॉम एटमॉस्फेयर से, जिससे कि अंडरग्राउंड हो या फिर डीप इन द ओशन में करा जाए। टाइप ऑफ सिक्वेस्ट्रेशन, जो number of technologies under investigation चल रही हैं, जो सिक्वेस्ट जो सिक्वेस्ट्रिंग करेंगी कार्बन को फ्रॉम उसके एटमॉस्फेयर से, और ये जो है discuss under three main categories. पहला जो कैटेगरी है इसमें हम पढ़ेंगे जो ओशन सिक्वेस्ट्रेशन है, ओशन में सिक्वेस्ट्रेशन, जो हम कार्बन डाइऑक्साइड जितना भी एटमॉस्फेयर है इससे निकाल के स्टोर कर दें ओशन में थ्रू डायरेक्ट इंजेक्शन और फर्टिलाइजेशन, या फिर इसको डायरेक्ट इंजेक्ट करके या फिर फर्टिलाइजेशन के द्वारा। दूसरा जियोलॉजिकल सिक्वेस्ट्रेशन, मतलब सॉइल में ले जाके नेचुरल जो पोर्स हैं, स्पेसेस हैं, जियोलॉजिक फॉर्मेशन जो serve as a reservoir for long term carbon dioxide storage रहा है। जो तीसरा है टेरेस्ट्रियल सिक्वेस्ट्रेशन, जो लार्ज अमाउंट कार्बन है ये स्टोर कर दिया जाए सॉइल में और वेजिटेशन में। हमारे जो नेचुरल कार्बन सिंक हैं इंक्रीज जो इंक्रीज हो रहा है कार्बन फिक्सेशन थ्रू फोटोसिंथेसिस या फिर स्लो डाउन हो रहा है reducing decomposition of organic material, जो चेंजिंग लैंड यूज प्रैक्टिसेस हैं और जो इन्हेंस कर रहा है carbon uptake in these natural sink. Geologic sequestration जो है ये क्या कहते हैं लार्जेस्ट पोटेंशियल है फॉर नियर टर्म एप्लीकेशन। तो तीन हमारे पास हैं, एक ओशन में हम सिक्वेस्ट्रेशन कर सकते हैं, जियोलॉजी में जियोलॉजी जियोलॉजिकल जियोलॉजिकल सिक्वेस्ट्रेशन कर सकते हैं और टेरेस्ट्रियल इक्वेशन कर सकते हैं। अब जो जियोलॉजिकल सिक्वेस्ट्रेशन और टैपिंग मैकेनिज्म है इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो बता रहे हैं जियोलॉजिकल सिक्वेस्ट्रेशन जो है लार्जेस्ट पोटेंशियल इसके अंदर है। जो जियोलॉजिकल सिक्वेस्ट्रेशन टैपिंग मैकेनिज्म है इसमें पहला है हाइड्रोडायनेमिक ट्रैपिंग, जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये ट्रैप करा जाएगा as a gas under low permeability cap rock के अंदर। ये जो है नेचुरल गैस होगी जो स्टोर कर लेगी गैस रिजर्वायर के तौर पे। दूसरा है सॉल्युबिलिटी ट्रैपिंग, पहले हाइड्रोडायनेमिक हाइड्रोडायनेमिक्स लगाएँगे ट्रैपिंग, दूसरा है सॉल्युबिलिटी, घुलनशील कर लेंगे। कार्बन डाइऑक्साइड जो है डिजॉल्व इनटू लिक्विड में, जैसे कि वाटर ऑयल में इसको क्या डिजॉल्व कर लेंगे। तीसरा है मिनरल कार्बोनेशन, जो कार्बन डाइऑक्साइड है रिएक्ट कराएँगे विद मिनरल फ्लूइड या ऑर्गेनिक मैटर के साथ इन जियोलॉजी जियोलॉजिक फॉर्मेशन में, जिससे एक स्टेबल कंपाउंड फॉर्म होगा और जो लार्जली कार्बन कार्बन आयरन या फिर मैग्नीज कार्बोनेट हो सकता है। जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये इफेक्टिवली स्टोर कर दिया जाएगा अर्थ की सब सरफेस पे बाय हाइड्रोडायनेमिक ट्रैपिंग और सॉल्युबिलिटी ट्रैपिंग, जो यूजुअली कॉम्बिनेशन होगा, दो टू इज़ मोस्ट इफेक्टिव. यहाँ पे did you know में देखेंगे एक एंशियंट एंशियंट गोल्डन कैट जो प्रेफर करती थी फॉरेस्ट हैबिटेट, जिसका इंटर स्प्रेड हो रहा था विद रॉकी एरियाज में, और ये जो dry deciduous sub tropical evergreen forest या ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में पाया जाता था। इंडिया में जो इसकी डिस्ट्रीब्यूशन आसाम और अरुणाचल प्रदेश में, और इसका आईयूसीएन जो है वो नियर थ्रीटेंट है। जो golden Asian golden cat cat golden golden colour की कैट है जो लगभग नियर थ्रीटेंट है।
कार्बन सिंक, जो कार्बन का सिंक करेंगे, अनलाइक ब्लैक और ब्राउन कार्बन, जिस तरीके से ब्लैक और ब्लॉक ब्राउन कार्बन होता है जो कंट्रीब्यूट करता है एटमॉस्फेयर में ग्रीन हाउस गैसेस, ग्रीन और ब्लू कार्बन सिक्वेस्ट सिक्वेस्ट्रेट करता है एटमॉस्फेयर को ग्रीन हाउस गैसेस से। पहले हम पढ़ेंगे ग्रीन कार्बन। ग्रीन कार्बन जो है ये ऐसा कार्बन है जो रिमूव किया जा सकता है बाय फोटोसिंथेसिस और जो स्टोर किया जा सकता है प्लांट में, सॉइल में या फिर नेचुरल नेचुरल इकोसिस्टम में, और ये वाइटल पार्ट होगा ग्लोबल कार्बन साइकिल का। और दूसरा जो बहुत सारे प्लांट या मोस्ट क्रॉप जो है वो शॉर्ट लीव होते हैं और लेस मच ऑफ द उनके अंदर लेस कार्बन होता है at the end of each season में, बट जो फॉरेस्ट बायोमास होता है वो एक्यूमुलेट करता है कार्बन ओवर डिकेड्स और सेंचुरी। कार जो फॉरेस्ट होते हैं बहुत सालों से कार्बन डाइऑक्साइड को अपने मतलब जो ट्रंक है उसमें स्टोर करते रहते हैं सेंचुरीज से। जो फॉरेस्ट जो एक्यूमुलेट कर रहे हैं large amount of C O two relatively short period में और टिपिकली सेवरल डिकेड्स में। जो एफॉरेस्टेशन कटाई हो रही है, जो रिफॉरेस्टेशन, ये मेजर्स जो हैं ये टेकन लिए जा सकते हैं जिससे बायोलॉजिकल कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन हो सके। दूसरा है ब्लू कार्बन। ब्लू कार्बन मतलब समुद्रों में या वाटर में। ब्लू कार्बन जो रिफर करता है coastal aquatic marine carbon sink, जो कि इन इंडिकेटिव होंगे वेजिटेशन के, जो मरीन और जो ऑर्गन ऑर्गन ऑर्गेनिक ऑर्गेनिज्म या फिर सेडिमेंट में। जो इन पर्टिकुलर जो कोस्टल इकोसिस्टम होता है जहाँ पे टाइडल मार्शेज, जो मैंग्रोव्स, जो टाइडल मार्शेज होती हैं, जो मैंग्रोव होते हैं, जो सी ग्रासेस होते हैं, वो रिमूव करेंगे कार्बन फ्रॉम द एटमॉस्फेयर और ओशन से स्टोर कर देंगे plant in the depositing in the sediment below the natural process. और जो कोस्टल इकोसिस्टम होंगे वो वेरी एफिशिएंट होंगे एट सिक्वेस्ट्रिंग स्टोरिंग कार्बन। जो ईच जो स्क्वायर माइल होगी इन सभी सिस्टम्स की वो रिमूव करेगा carbon from the atmosphere and जो ocean at rate higher than each square miles of mature tropical forest. Further जो कोस्टल इकोसिस्टम है, जो कोस्टल इकोसिस्टम है वहाँ पे फाउंड टू स्टोर ह्यूज जो क्वांटिटी है कार्बन की in organic organic rich sediment up to five more carbon जो बहुत सारे टेम्परेट टेम्परेट या ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में। ये जो इकोसिस्टम है ये फाउंड ऑल जितने कॉन्टिनेंट्स हैं except Antarctica. Why is blue carbon ecosystem important? Blue carbo carbon blue carbon ecosystem इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? जो प्रिवेंट प्रिवेंट हो रहा है डिग्रेडेशन और जो डिस्ट्रक्शन हो रहा है, promoting restoration of coastal ecosystem, जो बहुत ही सिग्निफिकेंट है tool to mitigate climate change. जो कोस्टल इकोसिस्टम है मैंग्रोव का, जो टाइडल मार्शेज हैं, जो कोस्टल इकोसिस्टम है मैंग्रोव का, जो टाइडल मार्शेज हैं, जो सी ग्रासेस हैं, ये मो, मो, ये सम ऐसे रैपिडली डिसअपियरिंग नेचुरल सिस्टम है अर्थ पे। When lost, ये जब ये लॉस्ट हो जाएंगे, not only not only stop sequestration, ये सिक्वेस्ट्रेशन ही नहीं स्टॉप कर देंगे कार्बन की, बल्कि ये रिलीज़ करेंगे, ये रिलीज़ there जो स्टोर्ड कार्बन और become new source for climate change causing carbon emission which can last for centuries. जब ये ख़त्म होंगे तो इन, इनके अंदर जो स्टोर्ड था कार्बन वो फ्यूल के फॉर्म में या किसी के फॉर्म में उसको यूज़ किया, यूज़ करेगा ह्यूमन, और जिससे क्लाइमेट जो क्या कहते हैं जो सिक्वेस्ट्रेशन चल रहा था वो अब उल्टा हो जाएगा और ये और रिलीज़ होने लगेगा एटमॉस्फेयर में। इसलिए हमें जो डिफॉरेस्टेशन उसको रोकना है, क्योंकि जो हमें स्टोर कराना चाहिए था कार्बन वो एक्चुअली में हम लोग सिक्वेस्ट्रेशन की जगह हम लोग और रिलीज़ करेंगे, रिलीज़ कर रहे हैं। जो ब्लू कार्बन इनिशिएटिव है, ब्लू कार्बन इनिशिएटिव ये फर्स्ट इंटीग्रेटेड प्रोग्राम था जो कम्प्रिहेंसिव और कोऑर्डिनेटेड ग्लोबल एजेंडा था, जो फोकस कर रहा, फोकस कर रहा था कि मिटिगेट, ये जो मिटिगेट हो सकता है क्लाइमेट चेंज से थ्रू कंजर्वेशन और अगर रिस्टोरेशन किया जाए कोस्टल मरीन इकोसिस्टम को। इंटरनेशनल कॉरपोरेशन, अब इसके लिए जो कंजर्वेशन इंटरनेशनल है सी आई और international union for conservation of nature I U C N है, और जो inter governmental oceanic commission I O C और जो यूनेस्को है, ये कोलैबोरेट कर रहा है विद गवर्नमेंट के साथ, रिसर्च इंस्टीट्यूशन के साथ, और जो नॉन गवर्नमेंटल एन जी ओज़ हैं और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और जो कम्युनिटी हैं पूरे दुनिया में जो डेवलप, ये डेवलप करना चाहते हैं एक मैनेजमेंट अप्रोच जो फाइनेंशियल इनिशिएटिव पॉलिसी मैकेनिज्म जो इंश्योर करेगा कंजर्वेशन और जो restoration of coastal blue carbon ecosystem, जो ये इंगेज करेगा लोकल, नेशनल और जो इंटरनेशनल जो गवर्नमेंट गवर्नमेंट्स हैं जो इंश्योर करेंगी पॉलिसी और जो रेगुलेशन सपोर्ट करेगा coastal blue carbon conservation management और जो फाइनेंसिंग है, जो डेवलप होगा comprehensive method for coastal coastal carbon accounting का। डेवलप करेगा इन इंसेंटिव मैकेनिज्म जैसे कि जो कार्बन पेमेंट है scheme for blue carbon project, जो इम्प्लीमेंट करेगा प्रोजेक्ट ये अराउंड वर्ल्ड जो डिमॉन्स्ट्रेट करेगा जो फिजिबिलिटी है coastal blue coastal blue carbon जो अकाउंट करता है मैनेजमेंट और जो इंसेंटिव है एग्रीमेंट का। सपोर्ट करेगा साइंटिफिक रिसर्च जो रोल रोल है इसका और जो इम्पोर्टेंस है ब्लू कार्बन इकोसिस्टम का फॉर क्लाइमेट चेंज। अब जो did you know जो सीड जो होते हैं प्लेटिफस मार्कोपा के ये फैमिली एरी एरिकिया जो इवोरी नट है और टोंगा पाम ट्री होता है, ये सोर्स है वेजिटेबल इवोरी के लिए और ये एक्सटेंसिवली सबस्ट्रेट है ब्लू ट्रू इवोरी के लिए जो कर्व और यूज़ किया जाता है मैन्युफैक्चर फॉर बटन्स या चेस पीसेस जो पोकर्स होते हैं, जो चिप्स होते हैं, जो डाइस नॉब्स या फिर इनले बिलियर्ड्स बॉल होती हैं। मेट्रोजेलॉन जो अमीकारम है ये एक एकेसी फैमिली का है जो यूज़ किया जाता है इन सभी पर्पज़ के लिए। अब जो कार्बन क्रेडिट है, अब ये जो कार्बन है इसके लिए पैसा कौन खर्च करेगा? जो कार्बन क्रेडिट है ये ट्रेडेबल होना चाहिए, मतलब इसका ट्रेड हो सके, इधर से उधर ट्रेड हो सके। जो कार्बन क्रेडिट है, कार्बन क्रेडिट जो है ये ट्रेडेबल सर्टिफिकेट है जो परमिट करेगा, जो परमिट करेगा री रिप्रेजेंट रिप्रेजेंट करेगा जो right to emit one ton of carbon और कार्बन डाइऑक्साइड इक्विवेलेंट। अगर आप एक टन एक टन कार्बन डाइऑक्साइड क्रिएट करते हैं तो उसका जो राइट है ये आपको मिलेगा, इसे कहेंगे कार्बन क्रेडिट। जो कार्बन क्रेडिट है ये ट्रेडेबल सर्टिफिकेट है, ये परमिट रिप्रेजेंट किया जाएगा कि राइट जो है एमिट जो कर रहा है वन टन ऑफ कार्बन और कार्बन डाइऑक्साइड इक्विवेलेंट। जो कार्बन क्रेडिट है ये इक्वल होगा to one ton of carbon dioxide in some market या फिर कार्बन डाई इक्विवेलेंट गैसेस के लिए। अब जो how does one earn a carbon credit, कैसे कार्बन क्रेडिट किसी को मिल सकता है? अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन जो प्रोड्यूस कर रही है एक टन एक टन लेस एक टन लेस कार्बन कार्बन या carbon dioxide equivalent than the standard level of carbon carbon emission जो अलाउ होगा फॉर it outfit और एक्टिविटी अर्न से कार्बन क्रेडिट। तो मतलब जितना वो कर रहा है उससे अगर एक टन कम करेगा तो उसको कार्बन क्रेडिट मिलेगा। How does it help, कैसे ये हेल्प करेगा? जो कंट्री हैं उन्होंने ये सिग्नेटरी हैं क्योटो प्रोटोकॉल के under U N F C C जो ले डाउन करेंगी gas emission norms of their companies जो मेट करे थे 2012 में। इन कुछ ऐसे केसेस जो कंपनी दो तरीके से रिडक्स रिड्यूस कर सकता है एमिशन। पहला, it can reduce green house gases या फिर वो ग्रीन हाउस गैसेस रिड्यूस करे बाय अडॉप्टिंग न्यू टेक्नोलॉजी या इम्प्रूव करे अपॉन जो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी है और जिससे कि न्यू नॉर्म्स और होन एमिशन के लिए। दूसरा कि वो वो टाई अप कर सकता है डेवलपिंग नेशन के साथ जो हेल्प हेल्प करे उनकी सेटअप न्यू टेक्नोलॉजी और जो इको फ्रेंडली हो और इससे हेल्पिंग वो हेल्प करेंगे डेवलपिंग कंट्री को और उसको कंपनी को जो अर्न करेगा क्रेडिट। ये जो क्रेडिट होगा परमिट करेगा फॉर कंपनी की वो एमिट कर सकता है green house gas in their own country. अगर वो अपनी टेक्नोलॉजी दूसरे डेवलपिंग कंट्रीज़ को देते हैं और उनको उनके अर्न करते हैं क्रेडिट और, और, और वो अर्न करते हैं इस क्रेडिट को, तो ये परमिट करेगा उस कंपनी को कि वो एमिट कर सकता है green house gas in their own country. However only a portion of carbon, जितना पोर्शन कार्बन क्रेडिट दिया है कंपनी ने in the developing countries can be transfer to the company in the developed countries. वो जो जितना उन्होंने क्रेडिट दिया है उतना ही डेवलप्ड कंट्री में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। अब जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, डेवलपिंग कंट्रीज जैसे इंडिया और चाइना जो क्या कहते हैं इमर्ज करती हैं बिगेस्ट सेलर हैं, और यूरोप जो है going to be biggest buyer of carbon credit. जो जो चाइना और इंडिया हैं ये emerge as a biggest seller, ये सेलर सेलर की तरीके से काम कर रही हैं, और जो यूरोप है वो बिगेस्ट बायर की तरीके से, क्योंकि कार्बन क्रेडिट जो है वो बाय बिगेस्ट जो बायर है।
वो यूरोप है। सेल करने वाली कंट्री है, कंट्री इंडिया और चाइना है। अब जो last global carbon credit trading हुई है, ये एस्टिमेट किया जा रहा है कि पाँच बिलियन जो हैं हुई है, जिसमें इंडिया का कंट्रीब्यूशन लगभग एक बिलियन है। पाँच बिलियन में से एक बिलियन इंडिया का अकेला है, सोचो। चाइना जो करेंटली लार्जेस्ट सेलर है, बेच रहा है carbon credit, controlling about seventy percent of the market share. Seventy percent market share China के पास है। कार्बन जो लाइक एनी अदर कमोडिटी, जैसे दूसरी कमोडिटीज़ होती हैं उसी तरह कार्बन को भी एक कमोडिटी समझा जाए। तो कार्बन जो है had begun to be traded on India's multi commodity exchange. ये मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज की तरह इसको समझा जाए। जो मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज है, ये फर्स्ट एक्सचेंज था एशिया में जो ट्रेड किया गया था कार्बन क्रेडिट के साथ। Did you know कि बहुत सारी स्पीशीज जो नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरिया होते हैं उसमें राइजोबियम होता है जो रूट्स के नोड्यूल में लेग्यूम्स ट्री में लगता है, और फ्रैंकिया जो होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, मैसीलियल बैक्टीरिया जो एसोसिएटेड सिम्बायोटिकली करता है जो रूट और नोड्यूल्स और जो नॉन लेग्यूम प्लांट होते हैं उनमें। साथ में इसमें एलनस एलनस कैसुरीना कॉरियानिया माइरियका रूबस और जो राइजोबियम और फ्रैंकिया ये कैपेबल होते हैं फिक्सिंग नाइट्रोजन फिक्सेशन। अब उसके बाद हम लोग देखेंगे कि जो कार्बन ऑफसेटिंग है, अभी तो हमने पढ़ा कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन क्या होता है, कार्बन क्रेडिट क्या होता है, अब हम लोग पढ़ेंगे कार्बन ऑफसेटिंग। ऑफसेटिंग मतलब कार्बन को ऑफसेट करना है। कार्बन ऑफसेट जो है ये क्या कहते हैं, क्रेडिट है for reduction in the green house emission. हमें इसमें ग्रीन हाउस एमिशन को कहते हैं रिड्यूस करना होगा मेड एट अनदर लोकेशन, दूसरी जगह पे जैसे कि विंड फार्म्स जो हैं क्रिएट क्रिएट करना होगा रिन्यूएबल एनर्जी और रिड्यूस करना होगा आपको फॉसिल फ्यूल पावर्ड एनर्जी, मतलब आपको रिन्यूएबल रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ शिफ्ट करना होगा। जो कार्बन ऑफसेट है ये क्वांटिफाई करेंगे और सोल्ड करेंगे metric ton of carbon dioxide जो इक्विवेलेंट है। ये बाइंग, अगर आप एक ton of carbon carbon offset buy करते हैं, इसका मतलब है कि आप वन लेस वन लेस एक एक less ton of carbon dioxide atmosphere में ए, क्या कहते हैं वुड कहते हैं निकाल सकते हैं। कार्बन ऑफसेटिंग जो है ये ऑफ एक ऑफसेट है फास्टेस्ट वे जो अचीव कर अचीव किया जा सकता है, डीपेस्ट रिडक्शन किया जा सकता है विद इन बिजनेस, और ये also often deliver added benefit at at the project site और बाद में एम्प्लॉयमेंट साइट अपॉर्चुनिटी, बाद में कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम और ट्रेनिंग एजुकेशन के साथ। जो कार्बन ऑफसेट है ये क्रेडिबल होगा, it must essential quality criteria बाद में इंक्लूड किया जाएगा, जो रूफ और जो एडिशनल एडिशनल साथ में जो रिटायर्ड हो रहे हैं कार्बन मार्केट उनके लिए, और ये can not be double counted, दो बार नहीं काउंट होगा। और ये जो एड्रेस इश्यूज़ जो हैं इसके जो वो सब इश्यूज़ जो हैं और जो इसकी लीकेज हैं ये सभी ध्यान में रखी जाएंगी।
नेक्स्ट जो एग्जांपल है, जो बिजनेस ए वन ये unable to reduce hundred ton of C O of its C O two emission in the short term. जो प्रोजेक्ट है somewhere else in the world जहाँ पे ये सेव करेगा हंड्रेड टन इजीली और ये जो नीड है क्रैश कर सकती है इंजेक्शन के साथ। कुछ एग्जांपल जिसमें कम्युनिटी जैसे इंडिया में है वो स्वैप करेगी from carbon intensive kerosene as a energy source to solar panel के साथ, वो केरोसिन को रिप्लेस करेगी और सोलर को अडॉप्ट करेगी, but they can not afford the solar panel, solar panel भी अफोर्ड नहीं कर पा रही तो, तो जो परचेज है कार्बन ऑफसेट ये प्रोवाइड करेगी, जो फाइनेंशियल असिस्टेंस है जो सब्सिडाइज करेगा cost of getting solar panel on to housing और through that means you have enable saving of hundred ton of C O two. Business A one जो है देयरफॉर रिड्यूस, ये जो बिजनेस ए वन है ये रिड्यूस करेगा ग्लोबल जो नेट कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन है बाय हंड्रेड टन्स। जो added benefit in the business A one जो हेल्प करेगा, फैसिलिटेट करेगा जो स्टेप चेंज हो रहे हैं लोकल, लोकल टेक्नोलॉजी में in developing market. Carbon tax, जो कार्बन टैक्स है ये पोटेंशियल ऑल्टरनेटिव है जो कैप करेगा ट्रेड को method currently use by the protocol, नियम और कानून के द्वारा इसको करा जाएगा। जो कार्बन टैक्स है ये टैक्स बेस्ड होगा on the amount of carbon content in the fuel such as coal. ये टैक्स उन कंट्रीज़ पे लगाया जाएगा जो ऐसा फ्यूल यूज़ कर रहे हैं जिसमें कार्बन का कंटेंट ज़्यादा हो, जैसे कोल, कोयला। जो एम है ये, ये जो एम, ये एम करा गया कि ये जो टैक्स है कॉज करेगा लेस फॉसिल फ्यूल यूज़, जो फॉसिल फ्यूल्स हैं वो कम यूज़ होंगे और होप है कि जो इंसेंटिव है ये यूज़ किया जा सकता है अदर सोर्सेज ऑफ एनर्जी के लिए। जो कार्बन टैक्स ये इम्प्लीमेंट किया जाएगा it would be gradual और धीमे धीमे ये start at the low amount, low amount से फिर increase over time to time और फिर ये बेटर इंडस्ट्री और टेक्नोलॉजी जो है डेवलप्ड कराएँगे। जो फाइव प्राइमरी रीज़न हैं कार्बन टैक्स के जो प्रूव कर सकते हैं बेनिफिशियल देन कैप और ट्रेड सिस्टम, जिसमें पहला है प्रेडिक्टेबिलिटी, जो टैक्स है could help कर, ये हेल्प कर सकता है प्रेडिक्ट एनर्जी प्राइसेस और माइट हेल्प कर सकता है इन्वेस्टमेंट इन एनर्जी एफिशिएंसी जो ऑल्टरनेटिव फ्यूल हो सकते हैं। दूसरा इम्प्लीमेंटेशन, जो कार्बन टैक्स है ये पुट इन पुट यूज़ दूसरे यूज़ दूसरे में दूसरे पर्पस के लिए यूज़ किया जा सकता है, जिससे कि जो लीगैलिटी है वो go through through grow go along with the cap and trade method के साथ। तीसरा अंडरस्टैंडेबल, जो कार्बन टैक्स ये है सिंपलर जो अंडरस्टैंड और बहुत सारे जो एम्ब्रेस कर सकते हैं more by everyday everyday people. चौथा जो है लैक ऑफ मैनिपुलेशन, जो स्पेशल इंटरेस्ट है ग्रुप्स का या फिर less of chance to manipulate carbon tax because of its simplicity. पांचवा जो रिबेट, जो other like other form of जो टैक्सेस हैं जैसे कार्बन टैक्स है ये भी ओपन होना चाहिए rebate to the public. India's position on carbon tax, Bharat का क्या पोजीशन है कार्बन टैक्स पे। India will bring world world trade centre जो challenge against any carbon tax.
दैट जो रिच कंट्रीज़ हैं impose on the Indian imports. अब if they impose, जैसे इम्पोज सच टैक्स, अगर वो ऐसा टैक्स लगाते हैं, we will take them to the W two dispute जहाँ पे सेटलमेंट फोरम पे we will deal through hard negotiation. और जो बैरियर्स हैं ये not going to W two compatible, we will find it the minister, जैसे minister of environment of forest के वो करेंगे। अब जो बोथ you US और जो यूरोपियन, जो यूएस और यूरोपियन यूनियन है वो डिस्कस कर चुके हैं जो पॉसिबिलिटी है इम्पोजिंग टैरिफ और अदर जो फॉर्म्स हैं जो बॉर्डर, जो बॉर्डर कार्बन एडजस्टमेंट है ऑन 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 गुड्स जो इंपोर्ट कर रहे हैं from countries with tax regulation on the green house emission. Did you know कि जो सॉफ्ट वुड ट्रैक्टीज ट्रैकिड्स होती हैं वो प्रेफर्ड हार्ड हार्डवुड फाइबर्स जो पेपर मेकिंग के लिए, because जो ट्रैकिड होती हैं वो कॉनिफर्स में लॉन्गर होती हैं और ये हार्डर भी होती हैं। अब जो जियो इंजीनियरिंग है, जियो इंजीनियरिंग जो है ये प्राइमरली जो एम है इसका मॉडिफाई करना और कूलिंग करना अर्थ के इन्वायरमेंट को। जियो इंजीनियरिंग जो है ये एक एम है इसका मॉडिफाई करना और कूलिंग करना अर्थ के इन्वायरमेंट को, डिपीट करना इन्वायरमेंटल जो डिपीट करना इन्वायरमेंटल डैमेज और जो इंश्योर हो रहा है क्लाइमेट चेंज की वजह से to make the plant more inhabitable. Geo engineering at this point जो है still only a theoretical concept, अभी एप्लीकेबल नहीं हो पा रहा है। होस्ट होस्टिंग पैरासॉल्स जो प्लेस कर रहा है मिरर इन स्पेस, जो वाइटनिंग है स्ट्रेटोस्फेरिक विद सल्फेट एरोसॉल, जो white white washing building roof होनी चाहिए जो रिफ्लेक्ट करें सनलाइट और flinging iron filling into the ocean, जो प्रमोट करेगा कार्बन ग्लपिंग एल्गी, जो सम ऑफ द मोड होगा। How geo engineering work, five big plan to stop global warming. पहला, कॉपी ए वॉल्केनो, वॉल्केनिक जो इरप्शन है below many million ton of जो सल्फर डाइऑक्साइड गैस इंट्रोड्यूस करता है एटमॉस्फेयर में, जो क्रिएट कर रहा है क्लाउड जो ब्लॉक करते हैं some of the sun's radiation by injecting the atmosphere with sulphur. Some scientist believe that की could likewise जो ब्लॉक कर सकता है सोलर रेडिएशन और पोटेंशियली कूल कर सकता है प्लानट को। ये जो ड्रॉपलेट हैं ये पर्टिकुलरली गुड होंगी, scattered the sunlight out, sunlight back into the space, और because जो sulphur does not heat the stratosphere, sulphur stratosphere को हीट नहीं करता है और अदर एरोसॉल्स ये could work कर सकते हैं against cooling effect. Hydrogen sulphide जो है वो बेटर कैंडिडेट है जो for atmosphere seeding seeding than sulphur dioxide. तो कार्बन जो हाइड्रोजन सल्फाइड को यूज कर सकते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड नहीं। दूसरा है शूट मिरर्स इनटू स्पेस।
जो डिफ्लेक्ट कर सकते हैं इनफ सनलाइट जो आ रही हो अर्थ की climate back to the pre industrial level जो जियो इंजीनियर्स प्लान कर रहे हैं कि वो लॉन्च करें एक मिरर जो साइज़ हो ग्रीनलैंड कितना और ये स्ट्रेटेजिकली पोजीशन करेगा इन बिटवीन अर्थ और सन में प्लेनेट और सन में। Sea the seed the sea with iron जो साइंटिस्ट सजेस्ट करते हैं जो आयरन है, ये की है टू टर्निंग अराउंड फाइटोप्लैंक्टन जो dwell near the surface prefer iron अब जो they also adapt at pulling carbon carbon out of the atmosphere during photosynthesis. Carbon dioxide के कार्बन डाइऑक्साइड जो है, ये फोटोसिंथेसिस के द्वारा ये आउट हो रहा है एटमॉस्फेयर से। When they die जब ये डाई होते हैं आफ्टर अबाउट सिक्सटी डेज़ जो कार्बन कार्बन जो ऑर्गेनिज्म होते हैं consuming fall to the bottom of ocean जिससे ये बॉटम पे चले जाएँ। By pumping iron into the sea अगर हम आयरन को पंप कर देंगे सी में तो स्टिमुलेटिंग फाइटोप्लैंक्टन जो हैं grow like crazy scientist believe करते हैं जो global warming could be reverse जो मतलब जो एल्गी वो बॉटम पे चली जाए आयरन की हेल्प से। चौथा, जो वाइटन कर दिया जाए क्लाउड को विद विंड पाउडर्ड शिप शिप्स के द्वारा। साइंटिस्ट होप कर रहे हैं कि जो लाइक the volcanic eruption जैसे होता है टॉप ऑफ the cloud जो है वो रिफ्लेक्ट सोलर रेडिएशन अगर स्प्रे कर दिया जाए lot of sea water into the sky by wind by wind powdered remotely activated ship जो वाइटन कर देंगे क्लाउड्स को thus it will reflect solar radiation. पांचवा है वो है, क्या कहते हैं build fake trees build fake trees ये क्या है? अगर हम आर्टिफिशियल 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 कोई ट्री है स्केल डाउन वर्जन कर दें अर्लियर जो फोटोटाइप कैपेबल हो capturing ton of carbon into the atmosphere per day. Panel जो होंगे वो कवर करेंगे सरफेस ट्री जो नीड होगी about fifty square metre will be made of an absorbent resin जो रिएक्ट करेंगे with carbon dioxide in the air to form solid. It can be compare to furnace filter जो कैपेबल होगा फुलिंग और पार्टिकल्स को आउट ऑफ द एयर. जो पैनल हैं और जो बॉक्सेस हैं can be removed और एक्सपोज टू 113 एफ फ़ारेनहाइट स्टीम पे और इफेक्टिवली जो क्लीन कर सकते हैं फ़िल्टर को। ये जो केमिकल रिएक्शन है ये स्टीम कॉज कर सकती है सॉलिड जो रिलीज़ करे जाएँगे कार्बन और ये it can it has captured which can then seize as liquid C O two. अब जो बट जो पुलिंग कार्बन डाइऑक्साइड है फ्रॉम द एटमॉस्फेयर, ये ओनली हेल्प हाफ करेगी बैटल को। Afterward it must be sequenced और permanently trapped. How sequestration जो सी ओ टू का है वो कमर्शियल यूज़ के लिए करा जा सकता है। हॉर्टिकल्चर जो है वो need C O two in the horticulture need C O two in the green house for the plant to use during photosynthesis. अब जो ड्राई आइस प्रोडक्शन है और नेक्स्ट जो developing new kind of plastic और कॉन्क्रीट जो can be made with C O two. Drawback क्या है इसकी, जो साइंटिस्ट हैं नो आइडिया, उनको कोई आइडिया नहीं है whether they could shut down some of the geo engineering subject project once they start. Geo engineering जो ट्रीट है, जो सिम्टम है ग्लोबल वार्मिंग के, ये would vary with undermine efforts to address the root cause. People may feel as they do not need to reduce their personal carbon emission और companies may continue to conduct business as usual. जो accepting researchers to clean up the mess. जो कॉस्ट और जो मेंटेनेंस है जियो इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट की वो भी बहुत हाई है। इसी के साथ ये चैप्टर में फिनिश होता है। Thank you.